भगवान शिव का ऐसा धाम जहां प्रकित खुद करती है सिवलिंग का जलविशेग विंद की वसुंदरा में कई ऐसी प्राचीन वे अतिहासिक जलप्रपात मंदीर की लायस्तित हैं जिनें देखकर लोग मंत्र मुख्ड हो जाते हैं हम आपको बता दें कि ऐसी ही एक जगे है घिनवची धाम जहां प्राचीन स्यूलिंग का बारह महीने जलविशेग प्रकित करती है सिर्मावर की घाटियों के बीच हैरे भरे जंगल में घुमने सैकडों लोग पहुंचते हैं खासकर सावन माह में यहां भक्तों और घुमने वालों का जमावड़ा लगा रहता है पूजा अर्चन सैथ भंडारे वा मेला का भी आयोजन होता है यहां बंदर भी काफी संख्या में हैं जो हर पल लोगों का मनुरण्यन करते हैं इस जगे पर रिवा ही नहीं बलकि आसपास के जिले से भी लोग घूमने आते हैं पावन घिनोची धाम रिवा मुख्याले से करीब 45 किलोमेटर दूर वो सिरमौर से 4 किलोमेटर की दूरी पर है चारो तरब पहाडों से घिरा हुआ और धर्ती से लगबग 300 फीट नीचे इस्थित है यहां अद्रस से जलस्त्रोत और प्राक्रतिक जल के रूप में भगवान भोले नात के अतिप्राचीन शिवलिंग का अभिशेक 12 महीने 24 घंटे लगातार हो रहा है भगवान भोले नात की महीमा यहां देखते ही बनती है यहां दूर दूर तक जल का कोई स्रोत भी नहीं है फिर भी अद्रस से जलस्रोत के रूप में पहाडों चट्टानों से होते हुए पवित्र जलधारा सीधे भगवान भोले नात के शीवलिंग का अभिशेक करती है। पौरानिक मानिताओं के अंसाथ रेता युग में मर्यादा पुर्शोतम राम और माता सीता के पुत्रों लवकुष का जन भी पावन घिनोची धाम की घाटी में ही हुआ था जिनकी सीख्षा दिक्षा भी महार्शी बालमीकी जी के द्वारा पवित्र शीवलिंग के मार्क द वह होता है साथ ही भगवान भोलेनात के पवित्र शीवलिंग पर जल चढ़ाने मात्र से हर मनोकामना पूर्ण हो जाती है इस तरह से ये स्थान परियाटन यम धार्मिक दोनों रूप से अतिमहत पूर्ण है घिनावची धाम पहुँचने के लिए पहले लोगों को काफी स जंघर्स करना पड़ता था या घने जंगलों के बीच से जाना पड़ता था बहुत ही कम लोग यहां पहुच पाते थे लेकिन बन विवाग द्वारा परियाटन के रूप में विक्सित हो रहा है इस जगह तक पहुचने के लिए एक कच्चा सुखम रास्ता शीवलिंग त तक कि टिकेट का भुखतान भी करना पड़ता है आए सुनते हैं परियाट को सहित सुरक्षा कर्मी आर एंसिंग से प्राब चानकारी के अंज़िए में कट्रा से अपना गाँ भीड दस किलो मितर अंदर पड़ता है मेरे किता जीनकान नाम सी रंगलाल बुखता है आया करता हूं है हमार दो चार बारा तो कहां बहुत अच्छा स्थान है पुछी सिस्थान में नहाने में बहुत अच्छा लगता है और यहां फैमिलों को प करें तो करने तक रहता है और हमे अच्छी जगहा है मेहाने के लिए बढ़या स्थान है पुरा सीध में बद practically उखर होगया रहते हैं आपम की थोड़ा सिकून सी जगहा अच्छा लगता है आमें आते हैं कितनी लोग यहां रोज आते होंगे करीब दो सो तीन सो पर डेली आते हैं आपने जिसी बबस्ता है कि आपके दावले राडियों को इसे बढ़ी है यहां पर हम लोग इसे भी छुटिया राजी नहीं कभी हमें आल टाइम वीजी रहते हैं लेकिन जब भी कभी करते हैं उसकी बजह क्या क्या है यहां की फ्राक्सिक पानी जो है यहां अमेंफा गिरता रहता है चैसे प्रक्सिक जो है अपने द्वारा यहां पंकर जी का बारो महीने हमें होता रहता है और यहां कई सारी दो तीन मंदिर भी बनी है और लोगों का फ़से बड़ा आकर सक केंद बज्व का उटकी बज़ा है कि यहां प्राक्सिक फोन देटा जोदी पैटक भी भाग वाले भी अपना कुछ मॉड़ी वीकेशन कर ले जिप की बज़ाए से यहां लोग को सी तीमफु लोग पैड़े यहां अपना घूमने इंज्वाइब करने आया करते हैं बहुत के लोग आकर अपना भी थैमिली आते हैं खाना पीना बनाते हैं अपना फूरा दिन यहीं बेतीर करते हैं गुणाषए घान नहीं है यहां पर हर्मान जी और बड़े जी इस पर्ण प्रचेट रूप तो यहां पर लगातार आते हैं और जानकारी मीरी तो हम भी आएं तो यहां पर देख कर अच्छा लगा धार भी रूप से और प्रहेटें के रूप से बहुत की अच्छा है और सासंपोस को और ज्यादा डवलप करने क्या अफिक्ता है अभी कुछ यहां बक्याम और मिल्ठ परचंड परच्णार के फराचल तो हैं और करने में strawberries की तो मिल्ठ पर नहीं पर आपको रहते हैं मिस्ताब इसकी है कि हैं यहां तो यहां पर टायलेत की वेश्तापित हैC JUSTicios अबने मुशा है हैं यह सिध्या मन गई है कैसे आट जाक इनदरे छुखि संकर्जी की विखनोचीज हम है यहां सिभर्थ को ब्रत करते हैं लोग में हुगा तो हम एक तूओ जाए लुकाई ह्क तैंट आटा है यहां दसो जालोगे करथ वोट होते हैं और सिभर्थ को बसंद पंच में फड़े किनि लोगाते हैं इस यह कहीं टेक हैं 177 है कि अग्यमिक हैंत विभावर प्र जाभाप एक राव Ebam वाओं डौरा उंटर्णी एंर इस वृणिया बादी है इन और वह स्यक्षाफ पॉलिफ् के लिए प्सक इसड़ा अराम होगे हैं पार दिक्कट पढ़ती दिक्र पढ़ती से स्याने लोग टिकट बगार का क्या यहां सिस्टम है टिकट का सव रुपे फ़र वीलर का टू वीलर का पचीज रुपे पाइद लगाद रुपे